पेट्रोल और डिजल की कीमतों में लगातार बड़ाउत्री का दौर बंगलवार सुभा 6 बजे से पेट्रोल असी तो डिजल 70 पैसे महंगा मिलने लगा है दिल्ली में पेट्रोल की कीमत 100 रुपे के पार हो गई है यहां पेट्रोल 100 रुपे 21 पैसे प्रति लीटर और डिजल 91 रुपे 47 पैसे प्रति लीटर के हिसाब से बिक रहा है इससे पहले तेल कंपनियों ने सोमवार को पेट्रोल की कीमत में 30 पैसे और डीजल में 35 पैसे प्रती लीटर का इजाफा किया था। पिछले आठ दिन में 7 भी बार पेट्रोल डीजल की कीमत में बड़ोतरी की गई है। पिछले साल नवंबर से इस साल 21 मार्च तक पेट्रोल के दाम स्थिर रहे। इस वीच उत्तिर प्रदेश समेट 5 राज्यों में विधान सबा चुनाफ का कारेक्रम चरा। इन राज्यों में चुनाफ खत्म होते ही 22 मार्च 2022 से पेट्रोलियम इदनों के दाम में विधिकल सिलसला शुरू होगा। तब से सिर्फ एक दिन छोड़कर 6-6 दिन दाम बढ़े। इस तरह से आठ दिनों में ही पेट्रोल 4 रुपे 85 प्रति लीटर महंगा हो गया है। इस साल 22 मार्च से डिजल की कीमतें पेट्रोल के मुकाबले जादा बड़ी हैं। इस बीच किस्तों में ही डिजल 4 रुपे 80 पैसे महंगा हो गया है। वहीं क्रिसिल रिसर्च की एक रिपोर्ट के मुताबिक ओयल मार्केटिंग कम्पनियों के नुकसान की भरपाई के लिए पेट्रोल रिजल की कीमत में 15-20 रुपे का इजाफा करना होगा। इस लिहाज से देखें तो पेट्रोल रिजल की कीमत में अभी और 18 रुपे की झाल